Hello dear friends, welcome to Medicoinfoline. दोस्तों, आज का टॉपिक है treatment of decompensated liver cirrhosis. जैसा कि आपको पिछले वीडियो में कंपनसेटेड liver cirrhosis का जो बनाया था उसमें डिटेल में बताया था कि cirrhosis लीवर की दो स्टेजेस होती हैं, कंपनसेटेड एंड डीकम्पनसेटेड। कंपनसेटेड में जब कॉम्प्लिकेशन नहीं होते हैं किसी liver cirrhosis patient में तो उसको Compensated liver cirrhosis कहते हैं, और Decompensated liver cirrhosis में कॉम्प्लिकेशन डेवलप हो जाते हैं। और इसमें क्या होता है चलिए आगे वीडियो में देखते हैं। तो इसमें डी जिस पेशेंट को Decompensated liver cirrhosis हुआ है तो उसमें lack of appetite, nausea, vomiting होगा, पुअर एब्जॉर्प्शन मीन्स जो भी वो न्यूट्रिएंट खाना पीना लेगा तो वो उसका एब्जॉर्प्शन प्रॉपर इंटेस्टाइन से नहीं होता है, तो इसको कहते हैं poor absorption. Increase loss of nutrients, तो जो भी वो खाना खा रहा है उससे जो न्यूट्रिएंट्स मिलने हैं वो उसका लॉस हो रहा है। और liver fail to store energy means इसमें कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब हो जाती है, जिसकी वजह से ग्लाइकोजन स्टोरेज नहीं होता है। ग्लाइकोजन एक टाइप का कार्ब कार्बोहाइड्रेट है जिसकी स्टोरेज प्रॉपर नहीं हो पाती और एनर्जी जो है वो स्टोर नहीं होती है। तो ओवरऑल जो भी खाना पीना खाया उसमें एब्जॉर्प्शन पुअर रहेगा, लॉस न्यूट्रिएंट्स का होगा और एनर्जी नहीं मिलेगी, जिसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से होगा माल न्यूट्रिशन। तो हमारा एम क्या है, इसमें एम रहेगा कि पेशेंट को माल न्यूट्रिशन से बचाना। तो जो भी डाइट प्लान रहेगा, जो भी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं तो उनको हमें प्रॉपर मैनेज करना है। तो सबसे पहले डाइट प्लान इसमें क्या करेंगे, तो पेशेंट को कहेंगे three four meals per day लेने को, मीन्स जो तीन चार बार खाना उसको ज़रूर खाना है, और इन बिटवीन जो मील्स हैं इसके बीच में प्रोटीन रिच स्नैक्स ज़रूर लें। इससे क्या है कि जो एसेंशियल मिनरल्स, विटामिन्स, न्यूट्रिएंट्स जितने हैं वो प्रॉपर मिल सके और पेशेंट को माल न्यूट्रिशन से बचाया जा सके। तो क्वेश्चन उठता है कि इसके लिए फिर क्या डाइट में लेना चाहिए। तो जो डाइट है वो फ्रूट एंड वेजिटेबल्स इसमें ज़्यादा लेने चाहिए। फ्रूट में गुड कार्बोहाइड्रेट होता है, जैसे शुगर लेते हैं उसको अवॉइड करके फ्रूट ज़्यादा लें, जूसेस वो ले सकते हैं। अगर इस पेशेंट का liver cirrhosis patient का अगर किडनी कंप्रोमाइज्ड है तो जूसेस उसमें अवॉइड करेंगे, क्योंकि उसकी वजह से हाइपरकैलेमिया होने के चांसेस रहते हैं।
फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के अलावा होल ग्रेन्स एडवाइस करेंगे, जिसमें विटामिन, मिनरल एंड फाइबर्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो इसमें प्रेफरेबल है wheat, rice, oat, barley, rye. Lean protein, lean protein means जिस फूड आइटम में प्रोटीन ज़्यादा हो और फैट कम हो, तो ये होते हैं legumes, nuts, pulses, fish, egg तो एंड चिकन। तो ये चीज़ें लीन प्रोटीन डाइट के कहते हैं इसको। तो इन चीज़ों का सेवन कर सकते हैं। इसमें अवॉइड क्या करेंगे? अवॉइड रॉ सी फूड्स करेंगे। इसके अलावा सॉल्ट वो कम रखेंगे, टू ग्राम पर डे के हिसाब से, इससे कम रखेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे, अदरवाइज़ जो कॉम्प्लिकेशंस हैं वो होने के चांस ज़्यादा रहेंगे। Fatty food and fry foods ये अवॉइड करेंगे। इसका रीज़न ये है कि जो लीवर में बाइल बनता है उसका से प्रोडक्शन कम हो जाता है, जिससे कि फैटी फूड का डाइजेशन प्रॉपर नहीं हो पाता है और एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट हो सकता है, डाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके साथ में मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि अल्कोहल को बिल्कुल नो कहेंगे, अल्कोहल बिल्कुल भी नहीं लेंगे। Means total abstinence of alcohol. अब आते हैं मैनेजमेंट ऑफ कॉम्प्लिकेशन। जो डीकम्पनसेटेड liver cirrhosis में कॉम्प्लिकेशन होते हैं उनका मैनेजमेंट, तो जिसमें मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन है ascites. Ascites means accumulation of fluid in the abdominal cavity. तो जो एब्डोमिनल कैविटी है उसमें फ्लूइड का एक्यूमुलेशन हो जाता है। इसको कैसे मैनेज करेंगे? इसमें डायरेटिक्स देंगे, लो सॉल्ट डाइट देंगे और एल्बुमिन इन्फ्यूज़न कर सकते हैं। मैसिव एसाइटिस होने पे मीन्स बहुत ज़्यादा एब्डोमिनल कैविटी में फ्लूइड एक्यूमुलेशन होने पे लार्ज वॉल्यूम पैरासेंटेसिस करते हैं। पैरासेंटेसिस मीन्स एक निडल एब्डोमिनल कैविटी में डाल के जो फ्लूइड है जिसकी वजह से पेशेंट को डिस्ट्रेस हो रहा है उसको ड्रेन कर लेते हैं, तो इसको लार्ज वॉल्यूम पैरासेंटेसिस कहते हैं। नेक्स्ट कॉम्प्लिकेशन है रेफ्रैक्टरी एसाइटिस। रेफ्रैक्टरी एसाइटिस जब कहते हैं जब मेडिकल ट्रीटमेंट फेल हो जाता है। मेडिकल ट्रीटमेंट फेल होने के मतलब जो डायरेटिक्स दे रहे हैं वो अपने मैक्सिमम डोज तक हो गई और उसके बाद भी एसाइटिस परसिस्ट कर रही है, तो उसको रेफ्रैक्टरी एसाइटिस कहते हैं। तो इसको इम्प्रूव करने के लिए जो इंटरवेंशन किया जाता है, invasive intervention, that is transjugular intrahepatic portosystemic shunt, जिसको टिप्स भी कहते हैं। तो इसमें क्या करते हैं, जो पोर्टल वेन है उसको हेपेटिक वेन के साथ शंट के थ्रू बाईपास कर देते हैं, जो कि हेल्पफुल होता है एसाइटिस को प्रिवेंट करने के लिए। इसके अलावा ये प्रोसीजर पोर्टल हाइपरटेंशन और वेरिसेस ब्लीडिंग को चेक करने के लिए भी किया जाता है।
नेक्स्ट कॉम्प्लिकेशन है hyponatraemia. It is most common complication in cirrhosis. तो इसमें सीरियम, सीरम सोडियम लेवल काफ़ी लो हो जाता है अपने नॉर्मल लेवल 135 मिलीमोल पर लीटर से, और जब लेस देन 120 मिलीमोल हो जाता है तब इसमें कॉम्प्लिकेशंस और डेवलप होते हैं, सीरियस कंडीशन होती है। इसमें हाइपरटोनिक सेलाइन इज इंडिकेटेड, लेकिन इसको काफ़ी क्लोज मॉनिटरिंग में आईसीयू में मैनेज किया जाता है और electrolyte every two hour four hour measure करते हुए देते हैं। और इसमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रिकॉशन लिया जाता है जिसमें कि रैपिड करेक्शन इसको अवॉइड करते हैं सोडियम का। अगर ये रैपिड करेक्शन करेंगे तो पॉन्टाइन माइलिनोलिसिस होती है जिसमें सेरेब्रल एडिमा हो सकता है, क्वाड्रीपेरेसिस, हेमीपेरेसिस कुछ भी हो सकता है पेशेंट को। तो क्लोज मॉनिटरिंग में इसे हाइपरटोनिक सलाइन दे सकते हैं। इसके अलावा वेसोप्रेसिन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट भी दे सकते हैं। Next complication is oesophageal varices. तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये ईसोफेगस में ये जो प्रोमिनेंस है ये वेरिसेस हैं जो प्रोमिनेंट है काफ़ी। इधर भी आप देख सकते हैं ये प्रोमिनेंट वेरिसेस हैं जहाँ से ब्लीडिंग स्टार्ट होती है। ब्लीडिंग होने से पेशेंट को हेमेटमेसिस हो सकता है, मेलिना हो सकता है, मीन्स वोमिटिंग में ब्लड आ सकता है, मोशन में ब्लड आ सकता है। तो इसके लिए non selective beta blocker medical treatment में करेंगे कि प्रोपेनॉल, कार्वेडिलोल इंडिकेटेड है एंड सर्जिकल ट्रीटमेंट में इसोफेजियल वेरिसेल लाइगेशन और बैंडिंग कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट कॉम्प्लिकेशन है हेपेटिक इंसेफेलोपैथी। अगर कोई पेशेंट इस कॉम्प्लिकेशन की वजह से हेपेटिक इंसेफेलोपैथी में चला गया है, कोमा में चला गया है, तो we evaluate for infection, bleeding, electrolyte imbalance जो कि बहुत कॉमन होता है, और इसको ट्रीट करने के लिए लैक्टुलोज प्रोबायोटिक्स यूज़ करते हैं। इसकी इंपॉर्टेंस ये रहती है कि जो इंटेस्टाइन में अमोनिया फॉर्मेशन होता है जिसकी वजह से कोई कोमा इंक्रीज कर सकता है, तो उसको चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। और लैक्टुलोज प्रोबायोटिक से मोशन पास करके जो अमोनिया के क्लियरेंस वो करते हैं और साथ में न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट देते हैं 35 टू 40 किलो कैलोरी पर केजी पर डे। इसके अलावा अगर ब्लीडिंग डायथेसिस हो रही है, कोई विटामिन के डेफिशिएंसी है, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया है, कोगुलोपैथी है, इसके लिए भी इवेल्युएट करते हैं। साथ में अगर कोई भी कॉम्प्लिकेशन है तो उसको उसी के अकॉर्डिंग ट्रीट करते हैं। अगर विटामिन के डिफिशिएंसी है तो इंजेक्शन विटामिन के देंगे, platelet transfusion, fresh frozen plasma, इस तरीके से पेशेंट को ट्रीट किया। liver cirrhosis में सारे मेजर्स फेल होने के बाद liver transplantation is the only treatment of choice. दोस्तों, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.